हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि मेरी ये आज rasmalai वाली वीडियो देखने के बाद किसी और की वीडियो देखने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जो rasmalai हम बनाएंगे वो बिल्कुल ही परफेक्ट बनके तैयार होगी, थोड़ी सी भी ख़राब नहीं बनेगी और आपकी rasmalai बिल्कुल बिल्कुल सुपर Soft बनेगी। घर पर बनी ये rasmalai मार्केट वाली rasmalai से कहीं ज़्यादा टेस्टी होती है, सो आप इसे ज़रूर ट्राई करना। अब मैं आपको चार पांच ऐसी tricks बताऊंगी जिससे आपकी rasmalai बिल्कुल भी ख़राब नहीं बनेगी और बिल्कुल परफेक्ट बनके ये रेडी होगी। ये देखिए, हमारी rasmalai का टेक्सचर भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा बनेगा और ये खाने में भी मार्केट वाली से ज़्यादा सुपर Soft बनेगी। तो चलिए जल्दी से इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात, आप जो दूध उबालोगे वो लो फैट होना चाहिए, या तो गाय का हो या लो फैट वाली थैली हो। इसे एक उबाल आने तक उबालना है। और दूसरी ट्रिक, दूध हमें कच्चा ही लेना है। जैसे हमने सुबह दूध लिया तो इसे फ्रिज में रख देंगे और शाम को हम इसे उबालेंगे। दूध हमारा उबल चुका है, गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे और पाँच मिनट तक ऐसे ही हिलाते रहेंगे, क्योंकि हमें दूध थोड़ा ठंडा करके फाड़ना है। तीसरी ट्रिक, हमें दूध एकदम नहीं फाड़ना जैसे पनीर फाड़ते हैं, हमें इसका छेना फाड़ना है। सो हम धीरे धीरे करके फाड़ेंगे। मैंने दो नींबू लिए हैं और धीरे धीरे करके इसमें डाला है। ये देखिए, हम इसका छेना फाड़ेंगे। ये देखिए, पानी ऊपर आ गया, हमारा छेना फट चुका है। अब तीसरी ट्रिक क्या है कि हम इसे छानेंगे, उसके लिए हमारा जो कपड़ा होना चाहिए वो सूती होना चाहिए, क्योंकि सूती से हमारा ये सारा पानी है वो नीचे अच्छे से निकल आएगा। ये देखिए, सारा जो मैंने छेना है सूती कपड़े में डाल के और ये पानी है वो अच्छे से स्क्वीज़ कर लिया है। इसे थोड़ा सा साफ पानी से भी धो लेंगे ताकि जो नींबू हमने डाला था उसकी जो स्मेल है वो अच्छे से निकल जाए। ये देखिए, पानी से मैंने अच्छे से धो लिया है। अब इसकी एक पोटली बना लेंगे हम और कहीं इसे लटका देंगे ताकि इसका जो पानी है सारा का सारा निकल आए, ताकि हमारी rasmalai अच्छी बने। अब मैंने Rabdi के लिए दूध लिया है, मैंने इसमें कुछ केसर डाला है।
साथ ही मैंने इसमें चार टेबलस्पून चीनी ऐड की है। और जब तक ये इसका तीसरा हिस्सा ना बच जाए तब तक इसे उबालते रहेंगे और बीच-बीच में इसे हिलाते रहेंगे। ये देखिए आधा घंटा हमारा हो चुका है। अब बारी आती है इसको मैश करने की। इसको मान लो थोड़ा सा मॉइस्चर आपका रह जाता है तो किसी सूखे कपड़े से आप इसे ऐसे रख के सारा मॉइस्चर निकाल सकते हैं। और अब आती है हमारी एक और tricks. मैं इसमें एक टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर डाल रही हूँ ताकि ये अच्छे से हमारा मैश हो जाए। यहाँ हमारी रबड़ी भी रेडी हो रही है। देखिए दूध बिल्कुल कम हो चुका है। अब मैंने इसमें थोड़े से pista चॉप्ड करके डाले हैं। ये देखिए यहाँ हम छेने को अच्छे से मैश करेंगे। छेना हमारा जितना ज़्यादा मैश करेंगे rasmalai उतनी ही ज़्यादा हमारी बन के रेडी होगी। मैंने करीब 10 से 15 मिनट तक इसे ऐसे ही मैश किया है। ये देखिए आप चम्मच की सहायता से भी कर सकते हैं इसे मैश। साथ ही दूसरी गैस पे हम rasmalai के लिए चाशनी तैयार कर लेते हैं। मैंने यहाँ एक बाउल चीनी ली है और छः बाउल इसमें मैंने पानी ऐड किया है। ये देखिए एक बाउल चीनी और छः बाउल मैंने पानी ऐड किया है और गैस पे चढ़ा दिया है। देखिए छेना हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसकी एक पहचान कीजिए, अगर आपकी ये टिक्की साइड में से दरारें नहीं आ रही है ऐसे बनाने के बाद तो आपका छेना अच्छे से मैश हो चुका है। अगर आपकी दरारें आ रही हैं तो आप इसे थोड़ा सा और मैश कीजिए। ये देखिए मैंने बिल्कुल थोड़ा थोड़ा लिया है ये, क्योंकि आ, हम छोटे ही आ, गोले बनाएंगे, बाद में ये हमारे चाशनी में डालने के बाद फूल जाते हैं। ये देखिए यहाँ एक और tricks मैं आपको बताऊंगी। हमें बिल्कुल उबलती हुई चाशनी में इसे डालना है और लगभग 30 से 40 सेकंड के बाद दूसरा छेना डालना है हमें, ताकि ये जो उबाल है इसका कम ना हो। हमें लगातार बिल्कुल नहीं डालना है इसमें, 30 से 40 सेकंड का गैप लेके डालना है और गैस का फ्लेम बिल्कुल हाई रखना है। और एक ट्रिक हमारी ये देखिए, हम इसे 20 मिनट तक पकाएंगे। 5 मिनट तो मेरे को यही हो चुकी है छेना डालने में। एक एक करके हम सारी अपनी जो छेने से rasmalai banayi है वो डालेंगे। देखिए, और 5 मिनट यहाँ मैंने ढक के पकाया है। घड़ी के हिसाब से आप कंप्लीट टाइम नोटिस कर लीजिए। 5 मिनट मैंने पहले डालने में लगा दी, 5 मिनट मैंने फिर खुले में पकाया है इसे, और फिर 5 मिनट मैंने इसे ढक के पकाया है। 5 मिनट 15 मिनट हो चुकी। अब इसे इन्हें पलट देंगे। ये देखिए मैंने सारी पलट दी है और 5 मिनट दोबारा से इसे ढक के पकाएंगे। टोटल हमारी 20 मिनट हो चुकी है।
घड़ी में बिल्कुल टाइम नोटिस करके इसे बनाइए, बिल्कुल परफेक्ट आपकी rasmalai बनके तैयार हो जाएगी। ये देखिए कैसे उबल रही है। गैस का फ्लेम अब बंद कर देंगे, हमारी rasmalai रेडी हो चुकी है। एक और tricks मैं आपको यहाँ बताऊंगी ताकि इसका जो साइज़ है वो कम ना हो। अक्सर हमारा जो rasmalai का साइज़ है गैस बंद करते ही कम हो जाता है, छोटा हो जाता है। तो इसके लिए मैंने क्या किया है, एक बाउल में बिल्कुल ठंडा पानी लिया है बर्फ़ डाल के, और उसमें हम एक एक करके सारी rasmalai डाल देंगे। ये देखिए हमारी rasmalai का साइज़ बिल्कुल भी कम नहीं होगा। और देखिए हमारी rasmalai कितनी सुपर Soft बन के रेडी हुई है और थोड़ी सी भी नहीं फटी है। अब एक एक करके मैंने सारी rasmalai एक प्लेट में डाल दी है। ये देखिए साइज़ हमारा कितना बड़ा हो चुका है। आ, मैंने लगभग दो किलो से थोड़ा कम दूध लिया था और उसमें देखिए हमारी ग्यारह rasmalai बनके रेडी हो चुकी है। यहाँ हमारी Rabdi भी रेडी हो चुकी है। इनके ऊपर हम डाल देंगे। ये देखिए आप प्लेट में डाल दीजिए या किसी बाउल में डाल दीजिए। मैंने बाउल में डाल दिया है और ऊपर से जो बची हुई Rabdi थी वो भी अच्छे से डाल दी है। हम इनको अच्छे से डिप करेंगे और लगभग पाँच से छः घंटे तक इन्हें फ्रिज में रख देंगे ताकि सारे के सारे ये अच्छे से Rabdi को ऑब्जर्व कर ले। और ये देखिए पाँच से छः घंटे हमारे हो चुके हैं, rasmalai बनके हमारी रेडी हो चुकी है। जो Rabdi है हमारी वो ज़्यादा गाढ़ी नहीं रखनी है क्योंकि फिर ये rasmalai हमारी ऑब्जर्व नहीं करेगा दूध को। देखिए हाँ, इसे मैं एक बाउल में सर्व करके दिखा रही हूँ। अगर ऐसे आपने इस ट्रिक से इस वीडियो को देख के आज rasmalai बना ली तो मैं गारंटी लेती हूँ आपकी कभी भी rasmalai ख़राब नहीं बनेगी। अगर आपने सारी tricks follow की तभी आपकी rasmalai बहुत ज़्यादा अच्छी बन के रेडी होगी और ये खाने में सीरियसली मार्केट वाली से बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। आप ट्राई इसे ज़रूर करना और कमेंट बॉक्स में बताना कि आपकी rasmalai कैसी बनी। ये बनने में सुपर Soft बनती है और मैं गारंटी लेती हूँ अगर आपने एक बार ये rasmalai बना ली तो आप मार्केट वाली लाना बिल्कुल भूल जाओगे। Thank you for watching.
कितनी Soft बनी है।